दोस्तों नमस्कार, myself doctor Brahmjeet Singh Chauhan, मैं आप सभी का अपने चैनल डॉक्टर जी पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, अपनी फैमिली के साथ खुश होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे liver के बारे में कि liver पर कैसे हमारे स्वेलिंग आ जाती है, या कैसे liver हमारा खाना खाने के बाद दर्द करता है, या फिर कैसे हमें भूख नहीं लगती। आज इन सभी टॉपिक के बारे में हम आपस में मिलकर बात करेंगे कि कैसे हम इन प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों liver एक हमारे शरीर का बहुत महत्वपूर्ण अंग होता है, जिसका काम होता है हमें भूख लगाना, फिर उस खाने को पचाना और उसमें से महत्वपूर्ण न्यूट्रिशन निकालकर हमारे शरीर को देना। दोस्तों अगर वह खराब हो जाएगा या उस पर स्वेलिंग आ जाएगी या वो वह अपना काम ठीक से नहीं करेगा तो हमारे शरीर के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती हैं, जैसे कि हमारा खून कम बनना। खून कम बनेगा तो हमें पीलिया की प्रॉब्लम हो जाती है, और खून कम बनने से हमारा शरीर पीला पीला सा दिखने लगता है, कमजोरी आ जाती है, हमारा किसी काम में मन नहीं लगता, आलस हो जाता है, एनर्जी नहीं रहती, बूस्ट नहीं रहता, स्टेमिना खत्म हो जाता है। बहुत सारे प्रॉब्लम हमारे शरीर को देखने को मिलती है सिर्फ एक अंग liver के कारण। तो दोस्तों इस liver अंग को हम स्वस्थ कैसे रख सकते हैं, कैसे अच्छा रख सकते हैं, कैसे वह अपना काम बेहतरीन तरीके से करे और हमारे शरीर को स्वस्थ रखने का में सहायक प्रदान करे। तो दोस्तों जब हमारा, अगर हम, मैं बताना चाहूँ, अगर हम इसकी सिम्टम्स की बात करें कि कैसे पता लगे कि हमारे liver पर बरम है या हमारे liver पर स्वेलिंग है, हमारा liver अच्छे से काम नहीं कर रहा या स्वस्थ नहीं है, तो मैं आपसे बताना चाहता हूँ हमारी एक ब्लड रिपोर्ट होती है और ब्लड रिपोर्ट करने के बाद हम उसके अंदर एस जी ओ टू और एस जी पी टी नाम की एक रिपोर्ट कराते हैं, जिसके अंदर हमारी liver की रिपोर्ट होती है और हमें पता लग जाता है कि हमारे liver स्वस्थ है या इस liver में कोई प्रॉब्लम है। और दोस्तों अगर हम किसी वजह से अपनी ब्लड जांच नहीं करा पाते हैं तो हम कैसे पता लगाएं कि हमारे liver पर स्वेलिंग है, बरम है या हमारा liver स्वस्थ नहीं है। तो दोस्तों इसके ये सिम्टम्स होते हैं। जब भी हम खाना खाएंगे तो हमारा खाना खाने के बाद हमारे पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द होगा, मतलब कि यहाँ पर दर्द होने लगता है। फिर सेकंड, हमें भूख नहीं लगती या भूख बहुत कम लगती है और हमें खाने को कुछ भी मन नहीं करता और खा लेते हैं थोड़ा बहुत, खाने के बाद हमारे पेट में दर्द होने लगता है। दोस्तों ये कुछ सिम्टम्स होते हैं। और सेकंड, हमारे शरीर के अंदर खून कम बनना या खून की मात्रा कम हो जाना या हमें पीलिया के लक्षण दिखाई देना, हमारा शरीर पीला पीला सा दिखाई देना, ये हमारे सिम्टम्स होते हैं कि हमारे liver में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, वह स्वस्थ नहीं है या उस पर स्वेलिंग है। तो दोस्तों अब हम इसको ठीक कैसे कर सकते हैं, इस बारे में बात करना चाहेंगे। Liver को अगर हमें स्वस्थ रखना है और liver पे अगर हमारे स्वेलिंग आ चुकी है तो हमें सबसे पहले डॉक्टर के ट्रीटमेंट में रहना पड़ेगा और वो हमें क्या-क्या लगा सकते हैं या हम क्या-क्या ले सकते हैं। जैसे कि liver को ठीक करने के लिए सबसे पहले हमें एक सिरप चाहिए होता है। liver का कोई सा भी एक अच्छा सिरप ले सकते हैं, मैं आपको वीडियो में दे दूंगा, लेकिन ब्रांडिंग का नाम नहीं लूंगा, जो अच्छा सिरप होगा। सेकंड, हम जैसे कि liver की टैबलेट ले सकते हैं, जैसे कि Liv 52 आती है या और भी बहुत सारी की बहुत सारी liver की टैबलेट आती है, उनको हम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। थर्ड, अगर हमारे liver पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, मतलब कि बहुत ज़्यादा मात्रा में स्वेलिंग है या hepatitis c हो चुका है, hepatitis b हो चुका है या पीलिया हो चुका है, मतलब कि कुल मिला के ये है कि हमारे liver में बहुत अधिक मात्रा में प्रॉब्लम हो चुकी है, तो हम उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों हम ड्रिप लगवा सकते हैं या ड्रिप लगा सकते हैं। जैसे कि एक एनएस में डालकर हेपामर्ज नाम का इंजेक्शन आता है, उस हेपामर्ज नाम के इंजेक्शन को हम ड्रिप में एनएस में डालकर लगा सकते हैं, जिससे कि मरीज के liver को बहुत राहत मिलेगी और liver को बहुत प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। सेकंड, इस हेपामर्ज की टैबलेट भी आती है, जिसको हम सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। और साथ में हम पेट दर्द की टैबलेट जैसे मेफ्टाल स्पास ले, ले सकते हैं, एक अरिस्टोजाइम कैप्सूल ले सकते हैं, जिससे हमारा खाना अच्छे से पच जाए और हम अच्छे से सुबह को फ्रेश हो जाएं। इनके साथ साथ हमें क्या नहीं लेना, जैसे कि हमें ठंडी चीज़ नहीं लेनी, जैसे कि चावल हुआ, उड़द हुआ, दही हुआ, तली भुनी चीज़ नहीं खानी, और साथ में हमें हल्का खाना खाना है और स्वस्थ खाना खाना है और हरी साग सब्जी हमें ज़्यादा खानी है, जिससे कि हमारे liver पर ज़्यादा जोर ना पड़े और liver धीरे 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 स्वस्थ हो जाए और स्वस्थ होने के बाद वह हमारे शरीर के लिए अच्छा काम करे और हमारे शरीर को अच्छा रखे। तो दोस्तों यह महत्वपूर्ण जानकारी मैंने आपके साथ शेयर करी। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारी बेल आइकन को ऑन करना ना भूलें। दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।